दोस्तों यह बात तो हम सभी जानते हैं कि लगभग 200 साल से भी ज्यादा लंबे समय की गुलामी के बाद हमारा भारत 15 अगस 1947 को अंग्रेजी सासन से आजाद हुआ 15 अगस 1947 के दिन जहां एक तरफ लोगों में अंग्रेजी कुर्टा के अंध को लेकर खुसियां थी तो वहीं दूसरी तरफ अपने ही भाई बंदूओं से जुदा हो जाने का गम भी क्योंकि आजादी की खुसियां भारत में अपने साथ बटवारे का गम भी लेकर आई थी औ मुसलिम बहुली लाके को पाकिस्तान में सामिल किया गया तो वहीं हिंदू बहुली लाके को हिंदूस्तान में बटवारे के समय हमारे देश में कई सारे छोटी बड़ी रियासते भी थी जिनने यह स्वतनत्रता दी गई कि वह अपनी एक्षा अनुसार दोनों में से किसी बस फिर क्या था, दोनों ही देश के नेता, इस कोशिस में लग गए, कि अधिक से अधिक रियासते उनके देश में मिल जाएं, ताकि उस देश का एडिया बढ़ जाएं पाकिस्तान की मांग करने वाले मुहमद अली जिन्ना पाकिस्तानी इलाके में पढ़ने वाले रियासतों से यहां विंती करने लगे कि वह पाकिस्तान छोड़ कर ना जाए जिसके लिए मुहमद जिन्ना ने उन्हें कई सारे ओफर्स भी दिये पर जिन्ना के इस जहासे का आसर किसी भी हिंदू रियासत पर नहीं हुआ और वे सभी भारत में आकर मिल गए पर सिर्फ एक को छोड़ कर क्योंकि एक ऐसी भी हिंदू रियासत थी जिसके राजा को जिन्ना का ओफर इतना ज़्यादा पसंद आया कि उसने अपनी रियासत को पाकिस्तान में मिलाने का मन बना लिया दोस्तो जहां एक तरफ आज पाकिस्तान में हिंदू की क्या इस्तिती है ये किसी से छिपा नहीं है तो वहीं दूसरी तरफ इस रियासत की हिंदू राजपूत राजा का आज भी पाकिस्तान में काफी दबदबा है वहाँ के लोग इनसे काफी डरते हैं और सिर्फ डरते ही नहीं बलकि उनका काफी सम्मान भी करते हैं दरसल मैं बात कर रहा हूँ अमरकोट के रियासत की जिसका नाम बदल कर उमरकोट कर दिया गया है यह जगह एतिहासिक रूप से काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि यहीं मुगल सासक अकबर का जन्म हुआ था यहां के राजा राना अरजुन सिंग थे बटवारे के समय जिन्ना ने राना अरजुन सिंग को यह ओफर दिया था कि अगर वह पाकिस्तान में ही मिल जाते हैं तो उन्हें पाकिस्तान की सरकार में एक लंबे समय के लिए हिस्से दारी दी जाएगी साथ ही साथ कुछ बंदरगाह को भी उनके अधिन कर दिया जाएगा राना अरजुन सिंग को यो अफर इतना ज़्यादा पसंद आया कि उन्होंने अपनी रियासत को पाकिस्तान में ही सामिल कर दिया इसके बाद जैसा कि जिन्ना ने उनसे वादा किया था राना अरजुन सिंग को पाकिस्तान की हर हुकूमत में हिस्से दारी दी गई चाहे वह जिस भी पार्टी का हो साथ ही कहीं बंदरगाह को भी उनके अधिन कर दिया गया साल 1970 में राना अरजुन सिंग के मृत्ती हो जाती है जिसके बाद उनके बेटे राना चंद्र सीं को इस रियासत का राजा बनाया गया और वो भी पाकिस्तान की राजनीती से जुड़ जाते हैं उन्होंने पाकिस्तान पीपल पार्टी जुआन किया और लगबग साथ वार मंत्री पत की सपतली माना जाता है कि वो पाकिस्तान के पुर्व परधान मंत्री जुलफिकर अली भुट्टो के काफी अच्छे मित्र थे बाद में उन्होंने अपनी एक अलग पार्टी का गठन किया जिसका नाम पाकिस्तान हिंदू पार्टी रखा गया नाम के अनुसार इस पार्टी के जंडे का रंग भी केसरिया रखा गया राना चंद सीं साल 2010 तक पाकिस्तान की राजनीती का एक मुख्य चेहरा थे पर इसके बाद उनकी मृत्ती हो जाती है और इस रियासत का अगला राजा राना हमीर सीं को बनाया जाता है राना हमीर सीं उमर कोट के वर्तमान राजा है राना हमीर सीं भी पाकिस्तान की राजनीती में सामिल है और उन्होंने अपने पिताद्वारा बनाई गई पार्टी के टिकड़ पर 1990 से लेकर अब तक लगभग तीन वार मंत्रीपत की सपत ली है राना हमीर सीं ने अपने रियासत का युवराज अपने वेटे कवर करनी सीं को घोचित किया हुआ है हैरानी की बात ये है कि कवर करनी सीं वर्तमान में भारत के दामाद है दरसल साल 2015 में उनकी साधी भारत के राजिस्थान राजे के एक ठाकुर राज घराने में हुई है उनकी साधी ठाकुर मान सिहीं की पुत्री पदमिनी राठोर से हुई है साधी में करणी सिहीं की तरफ से पाकिस्तान से 100 से भी ज़्यादा साही महमान भारत आये थे राना अरजुन सीह का यह परिवार पाकिस्तान के सबसे अमीर परिवारों में से एक है इनके पास एक से बढ़कर एक लगजरी गाड़ियां और बड़े-बड़े बंगले हैं एक आकड़े के अनुसार इस परिवार की कुल संपत्ती लगभग 2 लाख करोर से भी ज्यादा की है पाकिस्तान में इनके दवदवे का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इनकी रियासत यानि उमर कोट पाकिस्तान का एक मात्र हिंदू बहुल इलाका है यहां हिंदूओं की कुल जंजंख्या लगभग 52 परतिसत है तो दोस्तों पाकिस्तान के इस हिंदू साही खांदान के बारे में जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जोड़ बताएं और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें अपना किमती वक्त देने के लिए धन्यवाद